तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि जियान फिलहाल छठवें पीक वाले माउंटेन पर रहता है और इसको मतलब यहाँ पर कुछ न्यूज़ मिल जाता है जूनेर और गुयुआन वगैरह के बारे में, और एंशिएंट क्लैन के जो लोग हैं वो शायद मतलब किसी बीमारी से ग्रसित है, मतलब उनका दिमाग वगैरह काम नहीं कर रहा है। अब इतना न्यूज़ लेने के बाद जियान फाइनली सातवें फ्लोर की तरफ निकलने लगता है और वहीं सन ऑफ लाइट जिसका नाम लियू हाओ रहता है वो भी अब धीरे धीरे आगे बढ़ रहा था। अब जो सेवन्थ फ्लोर पर गार्जियन रहते हैं उनका स्ट्रेंथ एट स्टार डाओ जियान के मिड स्टेज में रहता है। तभी यहाँ पर जियान अचानक से स्पेस को ओपन करके आ जाता है। ये हैरान थे कि एक सेवन स्टार पीक का बंदा यहाँ पर आ चुका है, डाओ जियान लेट स्टेज का बंदा। यहाँ पर वो लियू हाओ भी आ चुका था। ओल्ड मैन कहते हैं अब क्योंकि तुम दोनों ही सेवन्थ फ्लोर पर पहुंचे हो तो तुम दोनों में जो जीतेगा वही मतलब अंदर एंटर कर सकता है। लियू हाओ का स्ट्रेंथ ज़्यादा तो नहीं, पर ये सेवन स्टार डाओ जियान के मिड स्टेज में था। पर ये सोचता है अगर ये अपने होली सी के पावर को यूज़ करेगा तो लोग कहेंगे कि ये बंदा सामने वाले को बुली कर रहा है। जियान कहता है ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं, और लियू हाओ भी कहता है ठीक है हम फाइट करेंगे। अब ये जो ओल्ड मैन रहते हैं एक स्पेस में इन दोनों को ट्रांसफर कर देते हैं। फिलहाल लियू हाओ को पता नहीं था ये बंदा जियान वही है जो जुनेर का पति है। अगर ये पता रहता तो शायद ये और भी ज़्यादा गुस्सा हो जाता। अब इस दौरान ये एरोगेंट नेचर में पता आता है जियान को कि मेरा नाम लियू हाओ है और मुझे लोग सन ऑफ लाइट कहते हैं होली सी का, और मैं होली सिंह की, होली सी के जो टॉप लेवल के टेक्निक्स हैं बचपन से ही सीख रहा हूँ, तो तुम मेरे सामने कुछ भी नहीं हो। अब जियान इसे कहता है हालांकि तुम होली सी के हो या कहीं के हो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब लियू हाओ मतलब समझ जाता है, ये तुरंत ही अपने लाइट ऑरा को रिलीज करता है। अब इसके फोर फोरहेड पर भी एक एंशिएंट लाइट पैटर्न बन जाता है। बेसिकली यह डिवाइन रून था सन ऑफ लाइट का, और इस पावर से एंजल के पावर को भी यूज कर सकता था, पर इस प्रकार का पावर ये यूज नहीं करना चाहता था क्योंकि शायद ये जो पावर था रीइंकार्नेशन लेवल का था। अब जियान तुरंत ही अपने फ्लेम को भी समन कर लेता है। लियू हाओ कहता है होली फ्लेम, पर वो तुम मेरे लाइट के पावर को कंपेयर नहीं कर सकते होली फ्लेम से भी। और ये जियान पर एक attack the holy magic seal of light use कर देता है। अब इसके इस अटैक से खुद को बचाने के लिए जियान बस अपने एम्बर होली फ्लेम से एक फ्लेम शील्ड बना देता है। इसका अटैक आके टकराता है थोड़ी देर समय तक। यहाँ हलचल तो होता है पर जियान का जो बैरियर था फ्लेम शील्ड का, इसे ये ब्रेक नहीं कर पाता और गायब हो जाता है। अब एक्सप्लोजन से जो वेव्स निकलती हैं इससे लियू हाओ अपने को प्रोटेक्ट करने के लिए लाइट शील्ड का एक आर्मर बना लेता है। पर यह भी हैरान था जियान का इस प्रकार के फ्लेम कंट्रोल को देखकर। पर लियू हाओ भी जीतना चाहता था, तक यहाँ जीतने के बाद एक ये वादा कर सकता था, मतलब इनको ये लोग जूनियर से मौका मिलने का मिलने का मौका दे देते। अभी लियू हाओ सोच ही रहा था तभी जियान एक powerful attack the seal of heavenly king use कर देता है। अब लियू हाओ भी मतलब इसके बॉडी से रे ऑफ लाइट निकलती हैं और जियान के टिरानिकल सील पावर से टकराने लगती हैं। जियान देखता है ये जो पावर था लाइट का, इसके डिफेंस को ब्रेक करते हुए इसके बॉडी में एंटर कर रहा था। हालांकि लियू हाओ का स्ट्रेंथ सेवन स्टार डाओ जियान के मिड स्टेज में था, पर इसका पावर शायद एट स्टार डाओ जियान के अर्ली स्टेज के आसपास माना जा सकता है। हालांकि जियान अगर चाहता तो, अगर अपना रियल पावर यूज करता तो शायद ये लियू हाओ को मार सकता था, पर इसे मालूम था अगर ऐसा हुआ तो थोड़ा मुसीबत इसके लिए भी खड़ा हो जाएगा। अब लियू हाओ भी काफी ज़्यादा एरोगेंट था तो ये अपने पावर ऑफ लाइट से एक स्वॉर्ड बना लेता है और इस समय इसके अंदर एक किलिंग इंटेंट था और ये जियान के साथ की तरफ मतलब ये तलवार लेके बढ़ने लगता है। अब जियान इसके अटैक को देखकर तुरंत ही four finger in the sky use करता है, पर जियान का ये जो four finger in the sky था इसके तलवार से टकराता है और पूरी तरह से गायब हो जाता है। जियान भी एक प्रकार को इस समय थोड़ा आश्चर्यचकित था। इसके पास अभी भी जो प्योर इमॉर्टल टेक्निक होती है उस लेवल का टेक्निक कोई भी नहीं था। होली रैंक के टेक्निक्स थे इसके पास, पर इमॉर्टल रैंक में इसको अभी तक हाफ इमॉर्टल ही मिला था टेक्निक। अब लियू हाओ इस समय जियान से कहता है बच्चे हार मान लो, नहीं तो मैं अब तुम्हें मार दूंगा मैं। अभी लियू हाओ ये बोल ही रहा था तभी जियान तुरंत ही अपने सोल पावर से यू मिंग टियान अटैक कर देता है। अब इस अटैक को डिसॉल्व करने के लिए लियू हाओ तुरंत ही अपने बॉडी के आसपास बैरियर बनाना शुरू कर देता है। अगर इस बंदे के पास आर्मर नहीं होता तो जियान के इस अटैक के कारण ये अच्छा खासा इंजर्ड हो जाता। अब लियू हाओ स्माइल करता है और जियान की तरफ light jade immortal order use करता है और कहता है मैं भी देखता हूँ इस अटैक को तुम कैसे ब्लॉक करते हो। अब जियान अपने बॉडी को होली फ्लेम से कवर कर लेता, पर वहां पर लियू हाओ कहता है इस बार तो मैं ही जीतने वाला हूँ। अब ये जो फोर्स था जियान को चारों तरफ से एक सर्कुलर फॉर्म में घेर लिया था और जियान के पास जब ये आता है तो मानो जियान का जो ऑरा है वो सॉलिडिफाई होने लगता है। पर जियान भी तैयार था, ये तुरंत ही फोर कलर बुद्धा लोटस इसके इस अटैक की तरफ लॉन्च कर देता है। दोनों के अटैक टकराते हैं, आसमान में भयंकर कोलिजन होता है। थोड़े समय के लिए तो पूरा जो माहौल था यहाँ पर गर्मा गर्मी छा गया था और आसपास पूरा स्मोक हो गया था, धुएं में कोई किसी को देख नहीं पा रहा था। अब जैसे जैसे ये धुआं खत्म होता है एक बंदे की खांसने की आवाज आती है। इस समय लियू हाओ जो था वो काफी निराश था, इसे भरोसा नहीं हो रहा था कि ये हार चुका है, क्योंकि इसे लगा नहीं था कि four colour angry Buddha lotus का पावर इतना ज्यादा हो सकता है। आज तक ये कोई बैटल हारा नहीं था और इसे कोई बंदा जिसको ये जानता भी नहीं है ऐसे हरा के चला जाएगा। अभी जो ओल्ड मैन रहते हैं सातवें फ्लोर वाले, ये जियान को विजेता घोषित कर देते हैं। अब ये जियान से कहते हैं मैं तुम्हें मतलब जो भी ट्रेजर चाहिए उसकी तरफ ले जाऊंगा, और ये जियान को लेकर यहाँ से निकल जाते हैं। पर जब ये विजेता घोषित करते हैं तो इन्होंने जियान का नाम लिया था कि जियान विनर है। अब ये नाम सुनते ही लियू हाओ सोचने लगता है ये नाम इसने सुना क्यों है। अब ये ओल्ड मैन जियान को एक अलग स्पेस में लेकर आते हैं। यहाँ पर कई सारे ट्रेजर्स थे और ये जियान से बोलते हैं तुम्हारे पास तीन दिन है, इसमें से जो भी ट्रेजर तुम्हें है पसंद चूज कर सकते हो। उसके बाद ये ओल्ड मैन फिर से सातवें फ्लोर पर लौट जाते हैं। अब इस दौरान जियान जो रहता है वो अपनी आंखें बंद करता है और जो फॉरबिडन लैंड था अपने सोल पावर से उसे सेंस करने की कोशिश करता है, पर यह नाकामयाब था। अब यहाँ पर इसको एक स्टोन टैबलेट दिखता है, इसको ये ब्रेक थ्रू करके ये वाला स्क्रॉल हासिल करना चाहता था, पर जियान जितना भी पावर लगाता है ये जो स्टोन टैबलेट था खुल ही नहीं रहा था। जियान सभी टेक्निक्स यूज कर लेता है, इवन जायोली को भी यूज कर लेता है, फिर भी इसके हाथों में कुछ नहीं लग रहा था। अब गुस्से में ये अपने हाथ से डायरेक्टली स्टोन टैबलेट पर अटैक कर देता है। इस दौरान इसके हाथ से थोड़ा सा ब्लड निकलता है। अब जब जियान अपने एंशिएंट जुआन रूलर को टच करता है तो ये ब्लड उसमें भी चला जाता है और एंशिएंट जुआन रूलर अपने आप ही निकल के बाहर आ जाता है। अब स्टोन टैबलेट में जो भी टेक्निक था वो जियान को दिखने लगता है। ये बेसिकली एंशिएंट जुआन रूलर से रिलेटेड एक फाइटिंग स्किल था और इसे शायद गु टियानची कहते हैं। और उस समय जियान के अंदर में इसमें जो भी बातें लिखी हुई थी ये इसको पढ़ने लगता है। और यहाँ पर जो स्टोन टैबलेट का सेपरेट स्पेस था इसमें एक ब्लू फिगर के इंसान दिखते हैं जो कि क्रॉस लेग बैठे हुए थे। अगर अंग्रेजी में इस टेक्निक को कहे तो इसे नो फेज स्लैश कहा जाता है और ये इमॉर्टल रैंक का टेक्निक था। इमॉर्टल रैंक रैंक में, में ये हाईएस्ट रियल्म का टेक्निक था। ए, और ये ओल्ड मैन जो थे जियान को ये टेक्निक पूरी तरह से सिखा देते हैं। अब जियान फिलहाल इसे प्रैक्टिस कर रहा था और इस प्रकार के टेक्निक से जियान आराम से एक एट स्टार डाउजियान के बंदे से फाइट कर सकता था। और फाइनली जो स्टोन टैबलेट था पूरी तरह से गायब हो जाता है। जियान भी काफी खुश था और इस समय जो गार्जियन थे वो भी आ चुके थे। अब ये जियान से कहते हैं मैं तुम्हें फॉरबिडन एरिया यानी एंशिएंट वर्ल्ड में लेकर चलूंगा, वहां पर तुम हमें अपनी ऑरा को इंक्रीज कर सकते हो, पर थोड़ा सावधान रहना। ओल्ड मैन जियान से कहते हैं कि अपनी जो फ्लेम है होली फ्लेम उसको थोड़ा सप्रेस करके रखना, नहीं तो एंशिएंट क्लैन वाले लोग तुम्हें परेशान कर सकते हैं। थोड़ी देर में जियान एंशिएंट वर्ल्ड में आ जाता है। अब ये जियान को एंशिएंट क्लैन के एक सिटी में लेकर आते हैं और जियान से कहते हैं वैसे भी एंशिएंट क्लैन के जो लोग हैं इस समय बीमार हैं, क्योंकि ये लोग बीमार हैं इसलिए थोड़ा चिंतित थे कि ये जियान के होली फ्लेम पर अटैक कर सकते हैं। और मतलब एक फाइनली डेड एंड पर आने के बाद ये एक स्पेस जंप यूज करते हैं और यहाँ से डायरेक्टली दूसरे एरिया में एंटर कर जाते हैं। और यहाँ पर एक प्लेन मैन खड़े थे और इन्हें देखते हैं एल्डर को और कहते हैं गोली इस बार तुम इतना जल्दी कैसे आ गए। और इस दौरान ये जियान को भी देखते हैं। जियान इस दौरान इनको थोड़ा सा रेस्पेक्ट देता है। इनका भी स्ट्रेंथ एट स्टार डाउ जियान के मिड स्टेज से शायद थोड़ा ऊपर था। अभी मिडिल एज मैन पूछते हैं क्या मतलब यही बंदा है जो इस बार का कंपटीशन जीता है। ये कहते हैं कि तुम भी मतलब एंशिएंट क्लैन का जो नीचे वाले लोग रहते हैं उन्हें ज्वाइन कर सकते हो, कोर क्लैन को तुम फिलहाल तो नहीं ज्वाइन कर सकते। अगर तुम्हारे पास कोई ऑप्शन है और भी तुम मुझे बता सकते हो, जैसे कि xaio क्लैन में भी था, ओरिजिनल xaio क्लैन और ये गार्जियन वगैरह जैसे रहते हैं वैसे ये लोग भी गार्जियन माने जा सकते हैं। अब जियान का पहले इरादा था यहाँ पर ये प्रैक्टिस करेगा और बाद में Ancient Prison में एंटर करके गु याओ को पहले छुड़ाएगा। अब जियान इन दोनों से पूछता है क्या आप लोग डाउ फॉर्मेशन मास्टर के बारे में जानते हो। अब डाउ फॉर्मेशन मास्टर का नाम सुनते ये लोग भी हैरान थे क्योंकि जियान भी जान गया था डेमन वर्ल्ड से बाहर आने के बाद इसको अपना बैटल फॉर्मेशन टेक्निक यानी डाउ फॉर्मेशन और अलग लेवल पर ले जाना पड़ेगा, क्योंकि ये बैटल में काफी ज्यादा काम आता था। मतलब फॉर्मेशन से कोई भी बंदा एक साथ दस हजार या उनसे ज्यादा लोगों को भी हरा सकता था। अल्केमी में जियान मतलब कैसे भी करके एडवांस तो कर जाता था, फाइटिंग स्किल में इसका कोई टेंशन नहीं था, बस मेन टेंशन था स्पिरिचुअल पावर में यानी कि डाउ फॉर्मेशन टेक्निक में। अब ये दोनों ओल्ड मैन यानी वो गार्जियन और दूसरे वाले जो यहाँ पर थे ये पूछते हैं क्या तुम एक बैटल फॉर्मेशन मास्टर हो। जियान कहते हैं हाँ किस्मत से, और इन्हें दिखाने लगता है अपने कोर इंक्रिप्शंस। अब गोली जो होते हैं जो जियान को यहाँ पर लेकर आए थे ये भी बोलते हैं तुम काफी ज्यादा मिस्टीरियस हो क्योंकि तुम्हारे पास होली फ्लेम भी है, अब तुम एक डाउ फॉर्मेशन मास्टर भी हो और क्या क्या हो तुम। पर एक चीज इनको मालूम था कि जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था उसके बाद डाउ फॉर्मेशन मास्टर काफी कम ही बचे थे। हालांकि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में इन लोगों ने कई सारों को मारा था अकेले ही। अभी जो दूसरे वाले ओल्ड मैन थे जियान से कहते हैं यहाँ पर जो भी बैटल फॉर्मेशन मास्टर से रिलेटेड ट्रेजर्स होगा मैं तुम्हें दे दूंगा। अब ये लोग बताते हैं क्योंकि ये लोग बाहर के एरिया को हैंडल करते हैं तो इनको भी मालूम नहीं है कि जो रियल पार्ट है core area of the ancient clan उसमें क्या चल रहा है। जियान कहता है ठीक है ऐसी बात है। अब इस दौरान ये Ancient Prison के बारे में पूछने लगता है। ये बताते हैं कि जो Ancient Prison है वो कोर एरिया में तो नहीं है, ये हमारे ही एरिया के आसपास है, पर इसका लोकेशन हमें भी फिलहाल नहीं पता है। तभी ये मतलब जियान इसमें बात करता है, दूसरे वाले एल्डर आ जाते हैं और ये जियान को कुछ कई सारे बैटल फॉर्मेशन से रिलेटेड ट्रेजर्स देते हैं। अब ये दोनों जियान को एक कमरे में भेज देते हैं। इस दौरान ये दोनों ओल्ड मैन बात करने लगते हैं शायद ये बंदा इनके एंशिएंट क्लैन में जो मैटर चल रहा है उसे सॉल्व कर सकता है। और ये कहते हैं गोली उनसे क्योंकि ये बंदा मुझसे Ancient Prison के बारे में पूछ रहा था, मतलब ये शायद वहाँ का मैटर को सॉल्व करना चाहता है। पर दूसरे वाले एल्डर यानी कि गू किंग कॉन्ग थोड़े चिंतित थे क्योंकि इसका पावर अभी भी थोड़ा कम है और इन लोगों को भी मतलब एंशिएंट वर्ल्ड में कोर एरिया में एंटर किए हुए दस बीस साल हो गए थे। पर गोली इस दौरान कहते हैं ये बंदा शायद एंडलेस फायर डोमेन यानी एंडलेस फायर टेरिटरी का मुझे क्यों पता नहीं मास्टर लग रहा है, क्योंकि जैसा मैंने उसके बारे में सुना है ये बंदा भी वैसा ही है। और ये कहते हैं कुछ भी हो इसका हेल्प तो हमें करना ही पड़ेगा, क्योंकि इनको मालूम था इनके एंशिएंट क्लैन में एविल क्लैन के कारण ही शायद इतनी परेशानियां फिलहाल आ रही हैं। जियान भी जानता था यहाँ पर ये पावर ऑफ डेविल यूज नहीं कर सकता है क्योंकि कुछ ही दूर पर होली सी वालों का अड्डा था, तो यहाँ पर इसको बैटल फॉर्मेशन टेक्निक बढ़ाना ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। और इस समय ये कमरे में क्रॉस लेग्ड बैठा होता है और इसकी बॉडी से जो इसका स्पिरिचुअल ऑरा था और कोर इंक्रिप्शंस लगातार बाहर निकल रहे थे। अब जियान अपने एम्परर ज्ञान रिंग में से जो इनको इन, इन लोगों ने 10-12 स्क्रॉल दिए थे उनमें से एक निकालता है। इसमें से एक टेक्निक का नाम द रॉक घोस्ट फॉर्मेशन रहता है और इसकी मिनिमम जो रेंज थी वो 10,000 फॉर्मेशन से शुरू ही होती थी। अभी जियान जो मतलब कंडेंस कर सकता था कोर इंक्रिप्शन वो था 60,000 से थोड़ा बहुत ऊपर, पर इसको इतना समझता था कि 10,000 अगर कोर इंक्रिप्शन ये कंडेंस करेगा तो ये 1 स्टार डाउजियान के बंदे को रोक सकता है, यानी कि 60,000 मतलब 6 स्टार डाउजियान। पर 6 स्टार डाउजियान के बंदे को तो जियान वैसे भी गिरा सकता था। अब ये दूसरे स्क्रॉल को दिखता है, मतलब स्क्रॉल सर्च करते करते एक था गॉड एंड डेमन प्लेट। अब इस स्क्रॉल को लेते ही जियान के पसीने छूटने लगते हैं और इस समय से उसके बॉडी के कोर इंक्रिप्शंस थे वो भी कहीं ज्यादा फ्लक्चुएट करने लगे थे। मतलब शायद इस स्क्रॉल में और इसके कोर इंक्रिप्शन में शायद कोई तो कोई कनेक्शन था। अभी तक जो इसका कोर इंक्रिप्शन था अगर आपको याद हो तो शुरुआत में एक चौथाई था, फिर काफी लंबे समय के बाद दूसरा पार्ट शायद इसे मिलता है और यह आधा बन चुका था और अभी भी ये फुल पावर पर नहीं था, मतलब आधा हिस्सा अभी भी इसका गायब था। अब इस समय इसके कोर इंक्रिप्शन पर एक डिवाइन पैटर्न दिखने लगता है और सामने जो ये जो प्लेट था सर्कुलर प्लेट, इसमें से भी सेम टाइप का ऑरा निकल रहा था। और इस समय इसका नी गोंग वांग में एक अलग ही इसकी वजह से इसके बोन मैरो में पेन होना शुरू हो गया था और इसका नी गोंग वांग का जो एरिया था अब धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो गया था और पेन भी इसका धीरे धीरे बढ़ रहा था। अब क्योंकि इसका नी गोंग वांग का एरिया बढ़ रहा था तो इसका मेंटल स्ट्रेंथ यानी कि स्पिरिचुअल पावर भी धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो गया था। अब इस समय जियान काफी लंबे समय से यहाँ पर रिट्रीट कर रहा था और एंशिएंट वर्ल्ड में धीरे धीरे सिचुएशंस चेंज हो रहे थे। अब यहाँ पर मतलब इसी एंशिएंट वर्ल्ड में एक जगह दिखाया जाता है जो काफी इस समय घसीला मैदान टाइप था और उसके बीच में एक बिल्डिंग बना हुआ था और यहाँ पर एक इंसान को दिखाया जाता है जो ब्लैक रोब में खुद को ढके हुए था और ये बंदा यहाँ से फाइनली गायब हो जाता है। पर ये शायद एविल क्लैन का तो नहीं था, पर ये कौन था? अब इसके ऑरा को फील करके गुली और गू किंग कॉन्ग आते तो हैं, तब तक ये बंदा निकल चुका था। और इधर ये दोनों मिस्टीरियस बंदे जो थे, सॉरी मतलब जो गू किंग और गू लिंग थे, ये Ancient Prison का लोकेशन क्या है ये ढूंढ रहे थे और इन्हें फाइनली मतलब इतने समय के बाद पता चल गया था थोड़े बहुत। गोली देखते उस बंदे को भागते हुए, पर ये उसका पीछा नहीं करते हैं, नहीं तो कुछ गड़बड़ हो सकता था। और ये लोग जहां पर खड़े रहते शायद यहीं से Ancient Prison का रास्ता था। तभी ये देखते कि यहाँ पर एक ब्लैक गैस जो एंट्रेंस था वहां पर छाने लगता है। ये दोनों अपनी ऑरा को प्रोटेक्ट करने लगते हैं, एंट्रेंस में अंदर जाने की कोशिश करते हैं पर इसे ब्रेक थ्रू नहीं कर पा रहे थे। हालांकि इनका स्ट्रेंथ एट स्टार डाउजियान पर था, फिर भी अब ये लोग जब जाते हैं तो वो बंदा फिर से आता है और इसके आसपास कई सारे समय लाशें रहती हैं। ये कहता कुछ भी कर लो तुम लोग, डोयुन कॉन्टिनेंट पर हमारा ही राज होगा। और ये कहता बस मैं एक ही चीज के बारे में चिंतित हूँ, वो है होली सी वाले। अगर ये मेरा काम ना बिगाड़े तो हम पूरे इस डोयुन कॉन्टिनेंट पर राज कर सकते हैं। अब ये दोनों मतलब जहां पर जियान था वेसल रेस वाले एरिया में आ चुके थे और सोच रहे थे कि अगर ये लोग एंट्रेंस नहीं ढूंढ पा रहे हैं, अंदर मतलब एंटर नहीं कर पा रहे हैं, तो वो जियान तो काफी वीक है, तो ये उसके लिए थोड़ा चिंतित थे। और वहां पर एक ब्लैक एयर भी था, उससे ये लोग कुछ ज्यादा ही घबरा गए थे। अब इस दौरान गू किंग कॉन्ग कहते हैं अपने मन में, जियान तुम्हें जल्दी एंटर करना पड़ेगा, नहीं तो काफी लेट हो जाएगी। शायद क्योंकि इनके हिसाब से वो जो ब्लैक एयर था उसमें एविल क्लैन का स्मेल तो था, यानी कि एविल क्लैन वाले धीरे धीरे जो एंशिएंट क्लैन है उनको भी पेनेट्रेट करते जा रहे हैं या शायद कई सालों से कर रहे हैं, अब इनको ये चीज़ जाकर दिखने लगा था। अब इधर स्टोन रूम में जियान को दिखाया जाता है, ये अपनी आंखें खोलता और काफी खुश था। इसका स्पिरिचुअल पावर थोड़ा बढ़ चुका था। अब जियान भी डाउ फॉर्मेशन मास्टर के इमॉर्टल लेवल वाले मास्टर के कैटेगरी में जा चुका था। पहले बस एक फॉर्मेशन मास्टर था और उसके पहले बस ये पैटर्न वगैरह बना पाता था। मतलब अब शायद ये सत्तर हजार कोर इंक्रिप्शन या उससे ज्यादा बना सकता था। अब इमॉर्टल मास्टर के ऊपर जो होते हैं वो हेवनली मास्टर होते हैं, उसके ऊपर अर्थ मास्टर और सबसे ऊपर शायद एम्परर मास्टर और शायद उसके ऊपर सेंट मास्टर होते हैं। तो फिलहाल अभी जियान भाव का लेवल काफी नीचे है स्पिरिचुअल लेवल में अभी भी। और ऐसा लेजेंड में कहा जाता है जो कोई बंदा सेंट मास्टर बन जाता है वो मतलब लाखों करोड़ों सैनिकों को अकेले एक बार में गिरा सकता है। अब शायद जियान अपने इमॉर्टल बैटल फॉर्मेशन मास्टर के पद के कारण एक डाउ जियान एट स्टार के बंदे को होल्ड तो कर ही सकता था। अब ये जो डिवाइन स्टोन प्लेट रहता है और बाकी ट्रेजर्स ये फिर से अपने एम्परर यान रिंग में रख लेता है और हंसता है और फाइनली बाहर आ जाता है। बाहर आते इसको एक वुमेन दिखती और शायद ये जियान का लंबे समय से वेट कर रही थी। जियान पूछता है क्या कुछ गड़बड़ है? ये कहती है कि आपको दोनों मास्टर्स कब से वेट कर रहे हैं, वहां पर बुलाए हैं। और जियान तुरंत ही एल्डर गू किंग कॉन्ग और गूलिंग की तरफ निकल जाता है। जियान को कल्टीवेशन में शायद एक महीने के आसपास या उससे ऊपर बीत गए थे। अब इस दौरान जियान को जो भी इन लोगों ने इस दौरान सर्च किया रहता है सभी के बारे में बता दिया रहता है। पर इस दौरान गू किंग कॉन्ग कहते हैं कि गोली मिल नहीं रहा है। ये सुनकर जियान भी थोड़ा सरप्राइज हो जाता है। ये बताते हैं कि मतलब वहां पर इंस्पेक्शन करने के बाद ये दोनों वापस आ गए थे, लेकिन दस दिन पहले गोली गायब हो गया और उसका मुझे कुछ पता भी नहीं चल रहा है। अब जियान इनसे कहता है आप क्या चाहते हैं? पर यह भी हैरान थे कि एक, एक एट स्टार डाउ जियान के मिड स्टेज का बंदा ऐसे मतलब कैसे गायब हो सकता है। अब ये जियान से कहते हैं क्या तुम उस Ancient Prison में एंटर कर सकते हो? पर ये जियान को पूरी बात बता देता है कि वहां पर ब्लैक ऑरा वगैरह वगैरह। अब ये जियान से कहते हैं शायद तुम मुझ पर शक कर रहे हो कि मैं तुम्हें फंसा रहा हूँ, पर ऐसा कुछ नहीं है। हमारा एंशिएंट क्लैन इस समय काफ़ी बड़े मुसीबत में है। मैं उम्मीद करूंगा कि क्या तुम मतलब हमारे एंशिएंट क्लैन को बचा सकते हो। और ये अपना ओरिजिन ऑफ सोल भी इस समय जियान को दे देते कि अगर तुम्हें भरोसा ना हो तो तुम इसे डिस्ट्रॉय कर दोगे तो मैं वैसे भी मारा जाऊंगा। अब जियान इनसे कहता है आप अपने सोल सोर्स पावर को अंदर रख लीजिए, मैं समझ गया हूँ आप सही बोल रहे हो। जियान कहता है मेरे पास होली फ्लेम है और मैं फील कर सकता हूँ आपके वर्ल्ड में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में एविल ऑरा है। पर ये कहते हैं मतलब यहाँ पर एंशिएंट क्लैन है हम प्लस होली सी वाले, फिर भी मतलब कैसे extra extra territorial evil clan वाले यहाँ पर एंटर कर गए। फिर जियान इनसे कहता है आप वैसे भी कह रहे थे कि जो आपके क्लैन के एल्डर्स हैं, इवन जो क्लैन चीफ वगैरह हैं, उनका जो टेम्परामेंट है, अचानक से गुस्सा करना, नियम कानून बदलना, आप समझ रहे हो, मतलब कि जो एविल क्लैन वाले भी होंगे वो भी रिइंकार्नेशन लेवल पर शायद हो सकते हैं। जियान कहता है मैं श्योर तो नहीं हूँ पर यह मेरा गेस है। पर जो गू किंग कॉन्ग होते हैं ये बोलते हैं कि इनके जो क्लैन के हेड हैं, मतलब जो सुप्रीम एल्डर्स वगैरह हैं, उन्हें तो इनको भी देखे हुए शायद हज़ार दस हज़ार साल हो गए हैं। अब ये बताता है कि होली लैंड में जहाँ पर कि जूनियर गई है, वहाँ पर एंटर करने के बाद उसके बाद कोई एंटर भी नहीं कर पाया वहाँ पर, शायद उस एरिया को सील कर दिया किसी ने। अब जियान इनसे कहता है मुझे आगे लेकर चलिए। अब इनका पहला पड़ाव था Ancient Prison. अब ये लोग इस समय शाम का टाइम हो गया था, अंधेरा, और Ancient Prison के बाहर मतलब थोड़ी दूर पर चुपचाप छिप के खड़े थे। ये बोलते हैं गू किंग कॉन्ग कि मैं और गुली यहाँ पर कितना भी कोशिश किए थे, यहाँ के सीक्रेट हम समझ नहीं पाए थे। अब जियान यहाँ पर इन्हें खड़ा करके वहां पर जाता है तभी ये फील करता है एक ब्लैक विंड टाइप ऑरा जो है वो बह रही है। और इस समय जियान और जो गू किंग कॉन्ग होते हैं इन दोनों का स्ट्रेंथ ये लोगों ने सप्रेस करके सिक्स स्टार डाउजियान पर ही ला दिया था। तभी यहाँ पर एक आवाज आती है कि तुम दो सिक्स स्टार डाउजियान के बंदे यहाँ पर एंटर कर रही हो, तुम्हारी इतना हिम्मत। अब जियान सेंस करता है इस बंदे की आइडेंटिटी, ये समझ जाता है सामने वाला एट स्टार डाउजियान पर है। अब इस समय गू किंग कॉन्ग जियान से कहते हैं निकल जाओ यहाँ से, नहीं तो तुम भी मारे जाओगे। पर जियान इनकी बात को इग्नोर कर देता है और तुरंत ही अपना अकेशिया फ्लेम डोमेन को एक्टिवेट कर देता है और पूरा एरिया ये इसके पिंक डोमेन में कवर्ड हो जाता है। अब अकेशिया फ्लेम डोमेन में जियान का जो ऑरा था वो सेवन स्टार डाउजियान के पीक पर पहुंच जाता है। अब ये बंदा भी देखता है, कहता है अच्छा तो सेवन स्टार डाउजियान पीक का बंदा और एक होली फ्लेम। हालांकि अभी भी जियान का स्ट्रेंथ सेवन स्टार डाउजियान के लेट स्टेज में है, पर अकेशिया फ्लेम डोमेन में इसका स्ट्रेंथ बढ़ जाता है। अब ये बंदा भी कहता है काफी इंटरेस्टिंग हो। अब जियान भी समय वेस्ट नहीं करता, ये तुरंत ही अपने हॉट एक्सप्लोजन टेक्निक से इसकी तरफ काफी तेजी से बढ़ने लगता है। गू किंग कॉन्ग इस समय जियान से थोड़ी दूर पर खड़े थे और इस जियान के इस प्रकार के मूव को देखकर हैरान थे, क्योंकि जियान मानो एक एक मूव में बिल्कुल भी पावर वेस्ट वगैरह नहीं कर रहा था। अब ये ब्लैक मिस्टीरियस बंदा भी जियान पर एक पावरफुल ब्लैक की से अटैक कर देता है। अब इसके ब्लैक एविल पावर को जियान तुरंत ही अपने पावर से प्योरीफाई कर देता है। अब ये ब्लैक की वाला बंदा समझ जाता है, यहाँ से भागने को देखता है। अब जियान का जो फ्लेम डोमेन था यहाँ से एक मैजेस्टिक पावर होली फ्लेम का निकलता है और इस बंदे को बांध देता है और फाइनली इसका चेहरा दिखता है। इसका नाम भी गुयांग था, ये गुयांग सिटी का लॉर्ड था। अब इसे देख करके गू किंग कॉन्ग हैरान थे कि गू क्लैन का बंदा ही। अब इस समय जियान के एम्बर होली फ्लेम से एक चेन बन गया था, उसके कारण फिलहाल ये बेहोश हो जाता है। अब इस समय जो गू किंग कॉन्ग थे जियान को बताते हैं इस बंदे के बारे में, इन्हें भरोसा नहीं हो रहा था, पर फाइनली इनकी नजर जाती है उस बंदे के कान के पीछे, वहां पर एक ब्लैक कलर का मार्क बना हुआ था और इसमें से एक स्ट्रेंज ऑरा बाहर आ रही थी। अभी ये दोनों डिस्कस ही कर रहे थे, तब तक ये बंदा फिर से जाग जाता है और इसकी आंखों में एक अलग ही ब्लडी ऑरा होता है। अब इसका जो ब्लैक ऑरा था इतना ज्यादा बढ़ने लगता मानो इस जियान के होली फ्लेम के प्यूरिफिकेशन को रोक देगा। अब ये बंदा जियान से बात करने लगता कि तुम्हारे जैसे लोग कई आए और कई गए। जियान कहता है पर फिर भी तुम्हारे जैसे evil creatures great thousand world में आ नहीं सकते मेरे रहते हुए। अब जियान समझ जाता है ये तुरंत ही फोर कलर का एंग्री बुद्धा लोटस बनाता है। अब गु यांग भी कहता है कुछ भी हो जाए मैं तुमसे फाइट करूंगा। जियान कहता है काफी लेट हो चुका है और अपने सोल पावर से भी ये इसे कंट्रोल करने लगता है। अब इस समय जियान के इस प्रकार के पावर के कारण इस बंदे के अंदर जो मूल वाला ब्लैक कलर का पावर था उसमें से निकल जाता है और यहाँ से भागने को देखता है। गू किंग कॉन्ग भी समझ जाता है इस बंदा को मतलब ये ब्लैक एनर्जी कंट्रोल कर रहा था। जियान इस ब्लैक की को पकड़ना चाहता था एनर्जी को, पर ये एनर्जी भी काफी शानदार थी, ये खुद को एक्सप्लोर कर लेती है। जियान थोड़ा सा निराश होता है। अब वहीं गू किंग यांग किंग कॉन्ग मतलब देखते हैं फिलहाल गु यांग जाग जाते हैं और कहते हैं मैं कहाँ पर हूँ, और इसमें इसकी बॉडी जो थी काफी वीक थी। अभी अपनी स्टोरी बताने लगता है कि ये एंशिएंट यांग सिटी में इंचार्ज था फिलहाल कुछ समय पहले, और मुझे पता चला था कि एंशिएंट वर्ल्ड में कुछ गड़बड़ हो रहा है, तो मैं इन्वेस्टिगेट करने को सोचा। ये बताता है कि ये इस एरिया में एंटर किया और मैं अचानक से बेहोश हो गया, और जब मैं जागा तो मुझे पता नहीं, फिर मैं ऐसे काम करने लगा। अब इस दौरान गु यांग जियान को एक टोकन देता है और कहता है इसी से तुम Ancient Prison में एंटर कर सकते हो। अब जियान तुरंत इस टोकन के माध्यम से और साथ में इसके पास डेविल क्यूब का दो ऑरा था, अपनी ऑरा को थोड़ा एविल वाला बना लेता है। अब जियान को जब देखता है गू किंग कॉन्ग तो ये हैरान था कि इस बंदे का ऑरा एविल कैसे हो गया फिलहाल। उसके बाद गू किंग कॉन्ग और कॉन्ग और गुयांग यहाँ से निकल जाते हैं। अभी जियान यहाँ पर एंटर करने ही वाला था, तभी लियू हाओ यहाँ पर आ जाता है। इसको पता चल गया था ये बंदा जियान वही है जिसने कि होली मेडन यानी कि अपनी जुनेर से शादी किया है। अब इधर जियान अंदर एंटर कर रहा था और ये सोच रहा था कि गुयुआन और जुनेर कैसे होंगे, क्योंकि यहाँ पर जो ग्रे बैरियर था वो भी थोड़ा स्ट्रेंज था। अब ये ग्रे एनर्जी मानो जियान को सर्च करती है और फाइनली इसके अंदर जाने देती है। अब लियू हाओ भी जियान के पीछे पीछे ही था और ये जियान को फॉलो करता है। इसके पास एक मिस्टीरियस पावर था तो इसे फिलहाल कोई देख भी नहीं पा रहा था। अब जियान यहाँ पर अपने डेविल्स क्यूब के पावर को और साथ में घोस्टली सोल फ्लेम को यूज कर रहा था, तो इसको फिलहाल कोई नहीं पहचान सकता था। अंदर जाता है, ये बेसिकली जो प्रिजन था शायद अंडरग्राउंड वाले एरिया में था और अगर इसके पास टोकन नहीं होता तो अंदर ये जा ही नहीं सकता था। अब जियान जैसे अंदर एंटर करता है, सामने इसको एक ब्लैक स्टोन गेट दिखता है और यहाँ पर दो बंदे खड़े थे और जियान से पूछते कौन हो तुम, पर जियान बिल्कुल भी पैनिक नहीं करता है, पर इसके पास क्योंकि जो ऑरा था वो एविल ऑरा टाइप था, गुयांग जैसा ही। अब जियान इनसे कहता है बाहर कुछ ज्यादा ही मूवमेंट हो रहा है। अब ये दोनों बंदे यहाँ से निकल जाते हैं, जियान इनको कुछ मतलब काट देता है इनका चूतिया। ये दोनों बंदे भी शायद एंशिएंट क्लैन के थे, पर इनके अंदर भी एविल ऑरा था। इसका सोल पावर जो था डीप पावर तक पेनेट्रेट नहीं कर पा रहा था अंदर के, मतलब कोई तो और स्ट्रांग बंदा है यहाँ पर। और इस समय पिंजड़े से कई आवाज आ रही थी कि मैंने गलती नहीं की है, मुझे माफ कर दो। अब यहाँ पर जो भी प्रिजनर्स हैं उनके बॉडी में बिल्कुल भी एविल ऑरा नहीं थी जियान के हिसाब से, और पहले वाले रास्ते में जियान को जो भी प्रिजनर्स मिलते हैं इनका ऑरा कुछ ज्यादा स्ट्रांग नहीं था। अब जब जियान यहाँ से बाहर निकल रहा तभी एक बंदा जिसके हाथों में तलवार था जियान से कहता है कि मतलब तुम क्या बाहर जा रहे हो। इस दौरान ये हंसता है, जियान भी कहता है हाँ, पर इस दौरान ये जियान को रेस्पेक्ट देता है क्योंकि जियान ने जिस बंदे का ऑरा यहाँ पर लिया था गुयान का, शायद वहां पर उस बंदे के एविल पावर वाला बंदा शायद इससे स्ट्रांग होगा। और इसके कहने पर जियान अब फोर्थ फ्लोर पर जाने लगता है। फोर्थ फ्लोर से होते हुए ये फिलहाल थर्ड फ्लोर पर, क्योंकि ये अंडरग्राउंड था तो थर्ड फ्लोर की तरफ निकल जाता है। पर जैसे जैसे ये नीचे वाले फ्लोर पर जा रहा था इसका जो डेमन क्यूब था उसमें भी हलचल हो रही थी। अब जो थर्ड फ्लोर था फोर्थ फ्लोर से शायद दस गुना ज्यादा बड़ा था और यहाँ पर दस अलग अलग रास्ते भी थे। तब यहाँ पर कुछ लोग जियान से कहते हैं कि मास्टर जुआन आपका वेट कर रहे हैं बैक रूम में। जियान भी इनसे कहता है मुझे वहां लेकर चलो। और यहाँ पर जो भी गार्ड्स थे फिलहाल जियान के हिसाब से इनका स्ट्रेंथ सिक्स स्टार डाउ जियान पर था। अब दरवाजा में जैसे एंटर जियान एंटर करता है, यहाँ पर एक बंदा काफी लेजी वॉइस में कहता है क्या तुम्हें उनका मतलब आवास मिल गया जो वो लोग थे जो सर्च कर रहे थे। जियान के हिसाब से ये भी शायद किसी और सिटी का लॉर्ड था और इसे ये लोग कंट्रोल करते, इसका नाम गु हाओ था। इसका भी स्ट्रेंथ एट स्टार डाउ जियान के मिड स्टेज में था और ये बंदा जान गया था कि जियान कौन है। जियान इससे कहता है ये सब तो मुझे ये सब तो मुझे कहना चाहिए था कि तुम यहाँ पर कर क्या रहे हो। गु हाओ जियान से कहता तुम्हारा स्ट्रेंथ सेवन स्टार डाउ जियान पर, तुम्हारी इतनी हिम्मत। जियान इससे कहता फिर तुम्हें अपनी आंखें खोलनी पड़ेंगी तभी तुम मुझे देख पाओगे। और ये तुरंत ही अपने अकेसिया फ्लेम डोमेन को एक्टिवेट कर देता है ताकि इनके बीच में जो फाइट हो बाहर का कोई फील ना कर पाए। अब गुहाओ भी अपने बॉडी से ब्लैक की निकालता है और गुहाओ जियान से कहता है हालांकि तुम्हारा स्ट्रेंथ लेट स्टेज से सेवन स्टार डाउ जियान के पीक पर पहुंच गया, फिर भी तुम मेरे लिए चींटी के समान ही हो। और ये जियान का जो पहला फ्लेम अटैक रहता है उसे आराम से ब्लॉक कर देता है। अब गुहाओ तुरंत एक powerful technique prisoner of the demon snake use करता है और ये पावर काफी तेज से मानो सांपों के समान हो और जियान की बॉडी की तरफ बढ़ने लगता है। और वहीं दूसरी तरफ लियू हाओ जो कि अपने फिगर को छिपा के रखा हुआ था, लियू हाओ भी फील करता है यहाँ पर जो ऑरा है वो एविल क्लैन का पता नहीं क्यों है। अब लियू हाओ देखता है कि जियान और गुहान जहां पर फाइट कर रहे हैं वहां पर एक मतलब डोमेन या रियल बन चुका है। पर ली हाओ जैसे जियान के अकेसिया फ्लेम डोमेन में एंटर करता है, ये दिखने लगता है सबको। पर फिलहाल वहीं जियान भी काफी शातिर था, ये गु हाओ को बेहोश कर देता है। उसके बाद यहाँ से डायरेक्टली सेकंड फ्लोर की तरफ निकल जाता है। गु हाओ तुरंत ही जागता है और ये जियान के पीछे जाने लगता है। और वहीं लियू हाओ भी काफी खुश होता है, अगर यहाँ पर एविल क्लैन के बंदों को ये मार दिया तो पोप से जाकर अगर ये बोलेगा तो इसका प्रमोशन काफी जल्दी हो जाएगा। और उस दौरान वो जो लड़की है जूनियर, ये भी इसको मिल जाएगी। और ये गु हाओ की तरफ देखता है जो भाग रहा था और स्माइल करता है। ये तुरंत ही अपने ऑरा को रिलीज करता है। अब गु हाओ जो जियान के पीछे भागने, भाग, भाग रहा था, ये रुक जाता है और देखता है मतलब इस बार एक और बंदा आया हुआ है और लियू हाओ से ये फाइट करने लगता है। जियान को पहले से पता था कि लियू हाओ आ रहा है, तो इस मौके का फायदा उठाकर ये सेकंड फ्लोर पर अब निकल गया था। पर सेकंड फ्लोर पर भी शायद इसको गु युआन का कोई ट्रेस नहीं मिलता है। पर इस फ्लोर पर जियान फील करता है मानो डेड साइलेंस हो, कोई भी इसको यहाँ पर नहीं दिख रहा था। इवन यहाँ पर कोई भी पेट्रोलिंग गार्ड वगैरह भी नहीं थे और जियान अपने सोल पावर से भी यहाँ पर कुछ भी फील नहीं कर पा रहा था। तो गु युआन के ट्रेसेस की तो बात ही दूर थी। अब जियान को समझ में आता है इसके पास कोई ऑप्शन नहीं है, होली फ्लेम से यूज करना ही पड़ेगा। अब जैसे अपना होली फ्लेम रिलीज करता है, यहाँ पर कई सारे एविल क्रिएचर्स थे जो जियान की बॉडी से टकरा करके वैसे भी मरने लगे थे। यहाँ पर इसे एक डोर दिखता है और इसको ओपन करके ये दूसरे वाले हॉल में एंटर कर जाता है और यहाँ पर इसे कई सारे डार्क चेन्स वगैरह दिखते हैं और इन चेन्स पर मतलब ब्लड वगैरह भी दिख रहे थे। और ये जो चेन थी जो ब्लड एब्जॉर्ब कर रही थी, यहाँ पर एक जार बना हुआ था और ब्लड इसमें गिर रहा था धीरे धीरे, यानी कि इकट्ठा कर रहे थे ये लोग। और यहाँ पर एविल और भी साफ साफ देख सकता था ये। और यहाँ पर कई लोग जिंदा थे, मतलब उनके ब्लडों को ये लोग निकाल रहे थे। अब यहाँ पर जो एक बंदा जियान के सबसे पास रहता है, ये जियान को लिटिल ब्रदर बोलता है। अब जियान इससे पूछता है तुम कौन हो? ये बंदा जियान से बोलता है यहाँ से निकल जाओ। अब जियान जैसे अंदर जाना चाहता है, यहाँ पर एक डार्क एनर्जी का बैरियर था जो जियान को पीछे ढकेल देता है। अब ये ऑरा जब फील करता है तो ये साफ समझ जाता है ये एविल क्लैन वालों का हाथ है इसमें। और ये जो एनर्जी बैरियर था इस लेवल का था जो शायद, शायद जियान भी इसे ब्रेक ना कर सके। अब ये बंदा जो था जियान से कहता है तुम शायद एविल क्लैन के नहीं हो, पर तुम यहाँ पर एंटर कैसे कर पाए? अब ये मिडिल एज मैन जियान से बताता है इनके एंशिएंट क्लैन में कोई तो धोखेबाज है जिसके वजह से आज ये लोग यहाँ पर बंद हैं और मैं एंशिएंट क्लैन का नौवां एल्डर हूँ। और ये जियान को अपना जेड टोकन भी दिखाता है प्रूफ के रूप में। अब जियान इनसे पूछता है आपके एंशिएंट क्लैन को हुआ क्या, क्योंकि अब मतलब आपके एंशिएंट क्लैन को एंशिएंट क्लैन कहा भी नहीं जा सकता है, इसे बोला जा सकता है एक डेमन क्लैन या एविल क्लैन। ये खुद भी बोलते हैं और अपने को ब्लेम कर रहे थे। अब ये बताने लगते हैं बहुत पहले की बात है, इनके एंशिएंट क्लैन के जो लीडर थे कई सारे एल्डर्स को लेकर के ये लोग सोल पैलेस को खत्म करने के लिए गए थे और सोल पैलेस का सोल क्लैन के साथ क्या रिलेशन है उसे फाइंड आउट करने गए थे। पर हम जब जा रहे थे तो शायद हमारे इन्फॉर्मेशन को किसी ने पहले ही पास कर दिया था। सोल पैलेस वाले और फॉरेन एविल क्लैन वालों को हमारे बारे में पता चल गया था। हमारे बारे में मतलब ये उस टाइम नहीं गए थे, इनके जो क्लैन लीडर वगैरह गए थे। पर उस दौरान एविल क्लैन वालों ने उनकी बॉडी में शायद एविल ऑरा को इंजेक्ट कर दिया था और वापस आने के बाद वो लोग कुछ अलग ही बिहेव करने लगे और यहाँ पर आज उन लोगों ने हमें बंदी बना कर रखा हुआ है। और शायद ये लोग अपने पावर से जो फॉरेन एविल क्लैन का किंग है उसे जिंदा कर रहे हैं और सत्तर परसेंट जो लोग हैं एंशिएंट क्लैन में जो शायद अभी भी ठीक हैं उनको इन लोगों ने बंदी बना लिया है। अब जियान इनसे पूछता है वो जो पीयरलेस हेवनली एम्परर है और बाकी उनके बारे में क्या? नाइन्थ हैंडलर कहते हैं वो लोग शायद मेरे हिसाब से फर्स्ट फ्लोर पर होने चाहिए। और फिलहाल ये भी डर रहा था, पर ये नाइन्थ हैंडलर जियान से कहते हैं फर्स्ट फ्लोर पर तुम जा भी नहीं पाओगे, वहां पर जो सील है वो अलग ही लेवल पर है। और आपको पता हो तो ये जो हेवनली एम्परर हैं यही जुनेर के टीचर भी हैं। जियान कहता है वो एरिया हेल भी हो तो क्या फर्क पड़ता है, मैं इससे भी ज़्यादा हेल वाले एरिया में रह चुका हूँ। और ये स्माइल करता है।
यहाँ से स्टोरी अब धीरे धीरे मेरे हिसाब से इंटरेस्टिंग होते जा रही है। अब ये बात सुनकर के नाइन्थ एल्डर भी कहते हैं मानता हूँ तुम्हारे पास काफ़ी करेज है, और ये कहते हैं शायद ये बंदा इसके बॉडी में कुछ अलग ही चीज़ है, ये फ्यूचर में जाके काफ़ी तगड़ा वॉरियर बन सकता है। अब इस दौरान जियान इनसे सुप्रीम एल्डर्स जो हैं एंशिएंट क्लैन के उनके बारे में पूछता है। ये बोलते हैं हमें नहीं पता, वो लोग भी शायद फॉरबिडन एरिया में थे और आज तक वो लोग बाहर नहीं आए, तो पता नहीं उनके साथ क्या चल रहा है। ये बताते हैं नाइन्थ एल्डर कि जब बाहर से इनके एंशिएंट क्लैन के लीडर वगैरह और जो लोग एविल ऑरा से प्रभावित हो गए थे वापस आए थे, तो इन्होंने कांटेक्ट करने की कोशिश की थी सुप्रीम लीडर से, पर वो लोग वापस नहीं आए, तो इन्हें भी उनके बारे में फिलहाल नहीं पता है। और ये बताते हैं कि फर्स्ट फ्लोर पर जो भी लोग हैं, मतलब सभी इस समय शायद एट स्टार डाउस यानी कि लेट स्टेज या उससे ऊपर ही हैं, और वहाँ पर शायद कई एविल क्रिएचर्स भी हैं। अब इस दौरान ये नाइन्थ एल्डर पूछे कि तुम करने क्या वाले हो, क्योंकि शायद फर्स्ट फ्लोर पर जो फॉरेन एविल क्लैन का किंग है वो भी शायद वहीं पर है। और ये कहते हैं कि मैं जितना फील करूँ यहाँ पर एक होली सी का भी बंदा है, तो तुम उसके साथ वापस जा सकते हो और होली सी वालों को कांटेक्ट कर सकते हो। अब जियान इनसे कहता है अगर आप बाकी कुछ जानते तो वो मुझे बताइए, होली सी ये वाला मैटर तो मैं उनके साथ डिस्कस नहीं कर सकता। अब इस दौरान जियान को एक स्पेस बैरियर देते हैं, स्पेस स्क्रॉल, जिससे कि जियान जल्दी से भाग सकता है यहाँ से, और तुरंत ही एविल बैरियर को पेनेट्रेट करते हुए ये स्पेस स्क्रॉल जियान के पास आ जाता है। उसके बाद जियान यहाँ से फर्स्ट फ्लोर पर जाने लगता है। अब जियान जब जाने लगता है तो यहाँ पर जो भी लोग थे वो कहते हैं अगर ये बंदा हमें बचा नहीं पाया तो शायद इनका जो एंशिएंट क्लैन है पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। अब जियान तुरंत ही फर्स्ट फ्लोर के आसपास पहुंच जाता है और इस दौरान ये अपने फायर गार्ड को बाहर निकाल लिया था, तो फायर गार्ड की मदद से आराम से छिप सकता था। फर्स्ट फ्लोर के शुरुआती लेवल पर इसे कोई मिल ही नहीं रहा था, पर ये जानता था शायद और नीचे ये लोग हो सकते हैं। अब जियान जब धीरे धीरे अंदर एंटर करने लगता है, यहाँ पर इसे चेन्स वगैरह की आवाज सुनाई देती है और यहाँ पर कई सारे जेल खाने से दिखते हैं। पहले वाले जेल में इसे एक बंदा दिखता है और इस समय इनका हालत काफी खराब था और उनकी बॉडी ब्लैक चेन से बंधी हुई थी। ये बंदा कोई और नहीं बल्कि गु यांग थे, वही शायद। अब ये सोचने लगता गु यांग को तो इसने थोड़ी देर समय पहले ही उस एविल ऑरा से निकाला था और इन्हें बाहर जाने को कहा था, पर ये बंदा भी गु यांग जैसा ही दिख रहा है। जियान को कुछ समझ में नहीं आ रहा था, तभी इसको समझ में आता क्या ये एक सोल बॉडी है और ये बंदा मानो कई हजार सालों से यहाँ पर बंदी हो। और ये जियान से कहता कौन हो तुम? तो यहाँ पर जो थी वो गु यांग की सोल बॉडी थी। अब इनको जब पता चलता है कि इनका जो एक्चुअल बॉडी है उसे जियान ने आज़ाद कर दिया है, तो ये काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं। तो स्टोरी यहीं पर समाप्त करते हैं भाइयों, और मिलते हैं रात में एक नए video के साथ।